नबस्कार दोस्तों आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल ग्रोथ स्क्राइब करने में स्वागत है साथ हो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि एन ना यूएस के टीटर मार्क एसाइमेंट हिंदी जिसका सब्जेक्टिक कॉड है 301 यह 12 क्लास का एसाइमेंट है और इनक पूरे एसाइमेंट का कोस्टन आपको मिलेगा वो भी फ्री में आपको यूट्यूब के मादयम से मिल जाएगा आप अपना एसाइमेंट कंप्लीट करें और न यूएस के जो लॉग इन पोटल है उस पे आप लॉग इन किजिए लॉग इन करने के बाद आप इसको अपलो ये में का जो आंसर्स है बहुत ही अच्छे तरीके से क्या गया है हमारे जो प्राइवेट टीचर होते हैं उनके द्वारा ये एसाइमेंट का आंसर्स प्रिपेर्ड क्या गया है तो आप इसको जहान से देखें और इसको आप अपने कि मॉट्वूप में लिखें अब लिखने के बाद इसको स्केंइन करें इसको आप अपने रइंडराइटिंग में का रहें हैं कि सी और से नन लिखवाय तो ज्गभी लबश्यादा रहेगा आपने है। 7 अर्ड़ूप में लिखेंगे और तो सुन्दर सुन्दर लिखना आपाफ को जितना अच्हन है हर सब्जेक्ट में और तोटल कोषों डिया नहीं ता है जिसमें कि अप्संन दिया रहाता है कि एक नमर को थो हो तो हुटन हों तो यहां पर हमने एक क्या हुआ है और आपको जितने भी कोस्टंस है हिंदी टीमे में सारे का अंसर इसमें अबलेबल है प्रोजेक्ट वर्क वही अबलेबल है तो आप इसको ध्यान से देखिए विल्कुल कंप्यूटर से टाइप किया गया है ताकि आपको लिखने में कोई भी और सिवधाय ना हो और इसके बाद अगर आप किसी और सब्जेक्ट का मगाना चाहते हैं असायमेंट पेडियाप तो आप इस नमर पे यहां पे जो दिया गया है नमर इस नमर पे आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसके अलावा हम एनाइस के गयाइड वोक्स भी प्रवाइड करते हैं एडिमिशन में भी हेल्प करते हैं और सेम्पल एपर प्रैक्टिकल पीडियाप इगनू शॉल्व एसायमेंट अल टाइपस का एसायमेंट हमारे पास अवलेबल होता है तो जिनमिदार्थियों को एस के o student है कही से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं या आप हमें वड्साप के दिरिये मंगा सकते क्यू accompanies आप मोबाइल पे भी इसको प्रिव्यू करके आप देख सकते हैं और प्रेंट भी करा सकते हैं अगर जिनको मोबाइल से लिखने में और सुधाय हो रही है वो जाद देखतर नहीं लिख पा रहे हैं तो आप प्रिंट करा लिजिए और कर आने के बाद आप लिख सकते हैं इस वीटियो बेन हम पूरा कोसं दिखाएंगे पूरे 6 के 6 कोसिन दिखाएंगे आपको पुरा देखना है और इसको लिखना है आप चाहे तो अपना लेंग्वेज में कर सकते हैं लेकिन जहां तक इस questions जो है और answer इसमें अपने लेंग्वेज में convert कर दिया गया है तो आपको जहाद दिक्कत नहीं होगा आप आसानी से लिख सकते हैं और शम्मिट कर सकते हैं सम्मिट करने का जो डेट है वो 31 जनवरी है 31 जनवरी के बाद आप नहीं कर पाएंगे यहीं एसानीमिट फिर आप अपक्टूबर एक्जाम जो होंगे 2022 में उसके लिए आपका जमा होगा तो इस बात को भी जियान रखे हैं कि जो एसानीमिट अभी जमा कर रहे हैं वो ही एसानीमिट आपका अपक्टूबर में भी जमा होगा जिसकी लास्ट डेट होगी 31 जुलाई तो जिन विद्दार्थियों ने अभी तक जमान नहीं किये हैं वो फटापट जमा कर दें आपके पास मात्र अब बचे हुए हैं 20 दिन क्योंकि 31 जनुवरी लास्ट डेट है शायमेट जमा करने का अप्रेल में जो स्टूड़ेंट एक्जाम देंगे उनके लिए और एक्जाम फीस भी आप भर दीजिए क्योंकि एक्जाम फीस तो बहुत ही mandatory है अगर आप एक्जाम फीस नहीं बढ़ते हैं तो आपको एक्जाम देने नहीं दिया जाएगा आपका all ticket issues नहीं होगा तो इसलिए आप एक्जाम फीस 31 जनवरी से पहले पहले भर दें और 31 जनवरी तकर आप एक्जाम फीस भरेंगे तो आपको कोई भी फीस लेट फीस नहीं भरना पड़ेगा आपको जो फीस जा रहा है वही आपको पैमेंट करना होगा तो इसलिए आप अपना जो डेट दिया गया है ट्यू डेट उसका आप दियान रखें यह दो पेज था अब तीसरा पेज पेज पर हम चलेंगे बिल्कुल यहां पे जो है वर्ड का ख्याल रखा गया है हमारे पास इतने भी कियमे के सॉलिशन होते हैं सब में हमने जो सब जो होते हैं उसका वर्ड का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखते हैं ताकि बच्छों को अच्छे मार्स मिल पाएं तो यहां पर आप देखिए सोब से डेड़ सव वर्ड में जो बोला गया है पांस नमर का आपको यहां मिलेगा सोब से डेड़ सव उससे कहीं जाना मिलेगा लेकिन कम नहीं मिलेगा लास्ट कुस्सन जो है प्रोजेक्ट वर्क होता है वह हमारे जितने भी एसाइमेंट है सब में हमने करा दिये हैं ताकि बच्चे को कहीं भी टूंडने के जरत नहीं है अगर आप हमारे आंसर से अगर आप लेते हैं तो आपको सिर्फ और आंसर लिखना ही होगा आपको कहीं डूंडने ढाने की जरत नहीं होगी कि अग्यूंडने की को कि अग्यूंडने को कि अकर्शन सरी यह पेज़ नंबर पांस था और यह आपका पेज़ नंबर छे होगा तो टोटल मेरी ख्याल से साथ या आठ पेज होगा साथ पेज मना चाहिए तो देख लिए यहाँ पे टोटल पेज छे है हमने यहाँ पे अपना फंड नमर भी दे रखा है और मेल आडी भी दे दिया है अगर आप मेल के तुरू अगर मंगाना चाहते हो तो मेल के तुरू बंगा सकते हो या आप हमारे वेबस्टाइट पर विजिट करके मंगा सकते हैं झाल आपको मैंने पूरे assignment का questions का answer आपको मैंने इस video में दिखला दिया है आप आसानी से इसको लिख सकते हैं तो चलिए दो तीन पॉइंट और मैं बदलाता हूं को लिखना कैसे है आपको तो लिखने के लिए आप सबसे पहले page जो है वो लेना है एक साइड में लाइनिंग रहेगा और एक साइड प्लेन रहेगा आपको पेज खरिदना है उसके बाद इसमें यूज करेंगे ब्लू और ब्लैक पैन ब्लैक पैन से आप अपना question लिखेंगे और ब्लू पैन से आप अपना answers लिखेंगे और एक आता है बोल्ड लेटर लिखने के लिए pen आता है जिसे की मोटा आक्षर में लिखावट होती है तो उनको आभी यूज कर सकते हैं पॉइंट बनाने में यहाँ पॉइंट होगा या पॉर्सन लिखने के लिए आप उनका भी यूज कर सकते हैं गुलू और ब्लैक में ठीक है उसके बाद इसमें फ्रंट पेज बना लिजेगा और हर पेज में आप अपना पेज नम्मर डालने के बाद आप हो सके तो इंड्रॉल्मेंट नम्मर भी लिखे क्योंकि आपका टी अमें जो अपलोड करेंगे घर पेज में अगर इंड्रॉल्मेंट नम्मर रहेगा तो बहुत ही अच्छा होगा और आप अपना टीए में प्रिंटर से इसकेन कराक्टर पेडियाब बना लिजे और घ्यान रहें पेडियाब बनाने में 5 MB से ज्यादा ना हो 5 MB से काम होनी चाहिए पेडियाब और उसके बाग आप अपना ट्ये में अफलोड कर दिजिए आपको कहीं भी जाने नहीं है वैसे भी क्रोना चल रहा है अब practical के लिए जो है देखते हैं date आएगा और practical के लिए hall ticket आएगी अगर exam होगा तो practical देने जाना है और नहीं होगा तो आप TA में submit जरूर किजिए क्योंकि पिछले साल जिसने भी TA में जमा किया है वो सारे पास हो गए हैं और जिन लोगोंने TA में जमा नहीं किये हैं वो सा जरूर जमा करें अगर आप TA में जमा नहीं करेंगे और अगर एक्जाम नहीं होगी तो फिर आपको पास नहीं किया जाएगा इसलिए TA में और एक्जाम फिस यह जरूर आप जमा करें ठीक है अबर इसके अलावा अगर आपको कोई भी confusion हो तो आप हमारे contact number पे आप call कर सकत हैं हमने description में लिंक भी डाल रखा है आपको एक ही लिंक से सारे subject को आप डाउनलोड कर पाए नहीं हो इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद